हेलो दोस्तों, जॉन गॉल्सवर्थी के बाद आज मैं मिल्टन का लेके आया हूँ वर्क, जो ट्रिक बनाने का प्रयास करते हैं। बेहतरीन ट्रिक होगी आपके लिए। से सबसे पहले ये जो वर्क है वो कॉलेज पीरियड का है, कॉलेज टाइम का। कॉलेज टाइम का वर्क दोस्तों जानते ही कैसे होता है, एक दूसरे से पसंद करना, लव करना, तो उसी लव के अकॉर्डिंग टू मैं इसको बनाने का प्रयास करता हूँ। तो ode to the morning of Christ Nativity, एक मॉर्निंग, एक सुबह की शुरुआत है, ये ओड है। एक सुबह में एक क्रिश्चियंस थी जो उनकी नेटिव, नेटिव से याद कर लेते इसको, जो उसकी पड़ोसी थी मिल्टन की, वो एकदम नाइटिंगल की तरह गाती थी। कैसी गाती थी? एकदम नाइटिंगल बुलबुल की तरह गाती थी, एकदम स्वीट। कौन गाती थी? जो और टू द मॉर्निंग में क्रिस्ट नेवती जो थी, एक लड़की थी क्रिश्चियंस, मॉर्निंग में नाइटिंगल बुलबुल की तरह गाना गाती थी बिल्कुल। जब वह on having arrived at the twenty, at the age of twenty, जब वह मिल्टन ट्वेंटी साल के हुए तब तक वह उसको देखते रहे। फिर उनको याद आई शेक्सपियर की, क्या शेक्सपियर ने तो अपनी से एट साल बड़ी लड़की से प्यार किया था, तो हम भी क्यों ना करें। तो कहते हैं उनका तरीका एल एलगोरो, मतलब अलग तरीका था उनका, अलग तरीका था बिल्कुल करने का। एन पेंसोरो, पेंसरो से ये तो पता ही है। तो कहते हैं एक्रेडेस, इसको याद कर लेंगे, आर के आर्शिडेस। इसके बाद कॉमर्स पता ही मिल्टन को होता है। लिसिडस, जब वो प्यार करते हैं तो उसके प्यार करने के बाद क्या होता है, ऐसा कर रहे होते हैं अर्कदस, ऐसा कर रहे होते हैं कॉमर्स, कॉमर्स, तभी वो कॉमर्स लिखते हैं, है ना, कॉमर्स जो लिखा गया है मॉस्क्यू में। उसके बाद उनको पता चलता है, उनको जो फ्रेंड्स लिसिडस, एक लिसिडस नाम का उनका फ्रेंड था, उसकी डेथ हो जाती है। तो ये था कॉलेज पीरियड का। इसके बाद बात करते हैं सेकेंड पीरियड जो उनका है वो 1638 से 1660 है। तो ये आपको सभी को पता है, ये मिल्टन का वर्क है, एरोपैजिट का, the tenure of kings and magistrate, और ये डिफेंसियो याद कर लेना, डिफेंसियो प्रो पोपुलो, डिफेंसियो सिकेंडिस और डिफेंसियो प्रोज, ये आपको याद करना पड़ेगा। ये तीन डिफेंसिव वर्ड्स है, इसको याद कर लेना, डिफेंस करने के लिए ऐसे कर लेना, याद कर लेना इसको। दूसरा है <clears throat> थर्ड पीरियड इनका द ग्रेट पॉलिटिकल वर्क था, पैराडाइज लॉस्ट सभी को पता है, पैराडाइज रिगेंड भी पता है, सैमसन एगोनिस्ट भी पता है, ये भी सभी को पता है। इसके बाद बात करते हैं मिल्टन्स के सोनेट की। दोस्तों सोनेट की बात करते हैं, मिल्टन्स के जो सोनेट, सोनेट है उनकी बात करते हैं। तो टू नाइटिंगल, नाइटिंगल सभी की बात करते हैं। जब एक लड़की गाना गाती थी, ऑन हिज हैविंग अराइव्ड, जब वह ट्वेंटी साल के हुए, तो when assault was entered to the city, उस फिर वह एक सिटी में आ गए। वहाँ पे एक उन्होंने सुंदर लड़की को देखा, एक वर्चुअस सुंदर लड़की को देखा, to a virtuous young lady, एक यंग जवान लड़की को देखा जिसका नाम क्या था, लेडी मार्गरेट मार्गरेट ले उस लेडी का नाम था जिसके वो प्यार में पड़ गए। ऑन the detraction मतलब ऑन द अट्रैक्शन, इसको अट्रैक्शन से याद कर लेंगे, ऑन the detraction, attraction से याद करने, याद कर लेंगे इसको डिट्रैक्शन। उन्होंने उसके लिए विच फॉलोड मैनी राइटिंग, बहुत सारे पत्र लिखे उस लड़की को, लव लेटर दिए उन्होंने बहुत सारे। ऑन द सेम, इन्हीं की तरह, ऑन द सेम को इन्हीं की तरह याद कर लेंगे। To mister Lodge, mister Lodge भी थे जो एक लड़की से प्यार करने लगे। On his religious memory of mister Catherine, Mrs sorry Mrs Catherine, Mrs Catherine में कि उसमें कौन प्यार करने लगा था मिसेस कैथराइन से, इन्हीं की तरह एक जो मिस्टर लॉस थे वो मिसेस कैथराइन से प्यार करने लगे। दिसंबर 1664, ए, 46 की बात है। कब? दिसंबर 1646 की बात है। जब क्योंकि वो, अ, कैथराइन थी, कैथराइन तो वहाँ की र-, महारानी थी। जब ये बात पता चली किसको, वहाँ के जर्नल को, किसको, लॉर्ड जनरल फेयरफॉक्स को पता चली, लॉर्ड जनरल क्रॉमवेल को पता चली। जब इन दोनों को ये बात पता चली तो इन्होंने यंगर, अब यंग, इसको यंग, द यंगर को the sir Henry Vane the younger को याद कर लेना, जो उसका बेटा था कैथराइन का यंगर बेटा था, उसकी जो शादीशुदा थी, उसका जो यंगर बेटा था कौन, हेनरी। जब उसको ये बात पड़ी तो उसने खून खराबा करा दिया, मैस्कर, हत्याकांड करवा दिया पूरे पिडमोंट में, हत्याकांड करवा दिया। और उसमें मिल्टन भी नहीं बच सका, और मिल्टन ऑन his blindness, और वह अंधा हो गया। सो ये 1652 की बात है, वह पूरी तरह से अंधा हो गया। फिर ये लॉरेंस, इसको लॉ से याद कर लेना, वहाँ पे लॉरेंस रूल निकाला गया कि साइरियक स्किनर, और उसको जब मिल्टन अंधा हुआ था वहाँ रूल निकला कि अब कोई भी किसी को स्किन, मतलब किसी की स्किन को ख़राब नहीं करेगा, किसी की स्किन को ख़राब नहीं करेगा। द सेम इसी तरह से क्या हुआ, लास्ट में हिज डिसीज्ड वाइफ, उसकी जो उसकी खबर आई कि उसकी वाइफ की भी डेथ हो गई है। तो इस तरह से दोस्तों ये लास्ट है ऑन द न्यू फोर्सेस। फिर उसके बाद कुछ न्यू फोर्सेस आई, लॉज आए जो कंसाइंड अंडर द लॉन्ग, जिसके अंडर में काम किया, कुछ न्यू फोर्सेस के अंडर में उसने काम किया। तो इस तरह से दोस्तों ये मिल्टन्स का वर्क है। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।